कोई कोई जगह ऐसी होती है जो हर बार अपनी अलग खुपसूर्ती से रूबरू कराती है ऐसी जगह वाकई कमाल होती है अगर गाउं जाना ही है तो ऐसी जगह पर जरूर जैं और वहां की संस्कृती खुपसूर्ती का मजे लें जिसे अकसर नजर अंदाज कर दिया जाता है 36 गड़ के सरगुजा जिले की ऐसे ही छीपी और खुपसूरत जगह है ठुठी डूमेर जहां विताय पलों को मैंने सहेज लिया तो आप भी हर्याली का लुप्त उठाए और साथ में देखिए पहाडी को रवाजन जाती के रहन सहन को पहाडी कुर्वा नूल रूप से सरगुजा बलरामपूर और जस्पूर जिलो में निवास रत हैं और इनकी आबादी बहत कम है इस जनजाती का अपनी एक विशेज संस्कृती है या आज भी प्राकृती के साथ एक अटूट रिष्टे से बधे हुए हैं और पूरी तरह साथा जीवन जीते हैं या आज भी अपने पुर्वजों की तरह पहाडी जंगलों पर ही निर्भर हैं और कंद मुल इनके तेहनिक भोजन का परमुख हिस्सा है इस जंजाती को भारत सरकार ने विशेश सनक्षित जंजाती का दर्जा दिया है और या राष्टपती के दत्तक उत्र भी हैं इनके घरों में एक कमरा होता है एक कमरा इनके लिए पर्याप्त आरम दायक होता है कमरे की दिवारों लकड़ी या मिट्टी के बनी होती है कमरे में एक दर्वाजा और सांथ में एक बरामदा होता है घर के पास में ही किनारे या पीछे लकड़ी से बनाया गया सूरों का एक बाड़ा होता है घरेली उप्यों के समान बगेर किसी खर्च के ये जंगल से उपलब्द कर लेते हैं कुरवा जन्जाती परती दिन नाच गान नहीं करते हैं ए लोग साधी विवा जन्म तथा अन्य उठ्सवों पर ही नाच गान करते हैं पर कभी कभी डमकच या करमागीत गाते हुए सुन सकते हैं इनके वाद ये अंत्रों में मांदर, पैजन, आदिशा मिल हैं दोस्तों मैं इस चैनल पर ऐसे ही वीडियो लाता रहता हूं अगर आप ऐसे वीडियो देखना पसंद करते हैं तो हमेशा चैनल पर बने रहें और इस वीडियो को लाइक, कॉमेंट, सेर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को अवस्य दबाएं ताकि आप आने वाले वीडियो को सबसे पहले देख सकें सुक्रिया